मोहतरमा अब आप हिंदू नहीं हो। मतलब मुझे ऐसा उसने लिटरली कह दिया सर जैसे मैं पता नहीं पाकिस्तान पहुंच गई या किसी इस्लामिक कंट्री की मैं कहीं और पहुंच गई हूँ। तो सर मैं एक राजपूत फैमिली से बिलोंग करती हूँ, सहदेव फैमिली। तो शुरू से बचपन से ही सर हमारे फैमिली में क्रेज़ था कि राइफल, लोग शिकार करना, ये सब दादा परदादा के समय से सुनते आए हैं। बट बेटियों को ना कहीं ना कहीं रसोई तक सीमित रखा जाता था। तो सर उसके घर में जैसे एक हिंदू परिवार, हमारे यहाँ भी आप देखोगे मंदिर होना और ओम का चिन्ह होना, जो भी हमारा एक पहचान होता है, कहते हैं सर जो रहन सहन होता है सर, वहाँ पे वो जो स्वास्तिक, वो जो गणेश जी की मूर्ति, वो सब कुछ हट गया सर सुबह आठ तारीख को, आठ जुलाई को।
जब आप पहुंची?
हाँ, मैं जब पहुंची तब तक तो था सर सात जुलाई को। जब सुबह मैं उठी ना आठ जुलाई, तो हर जगह पे वो मक्का मदीना का फोटो और अल्लाह का सिंबल, ग्रीन जो जहाँ पे मुझे आज भी याद है लाल चुनरी था माता का, वहाँ पे वो ग्रीन दुपट्टा आ गया।
हाँ। हाँ।
तो उन्होंने कहा कि इज्जत चाहती हो तो लिटरली उसने ये कह दिया सर कि नहीं तो बिस्तर यही रहेगा, लोग बदल जाएंगे। समझ रहे हो, आम आदमी सर पुलिस की वर्दी देखकर ये विश्वास करता है कि आप हो तो हम सुरक्षित हैं। मैं उनके पास गई कि सर आप देख रहे हो क्या हो रहा है, बोले कि मैडम जो साहब बोल रहे हैं वो कर लो। मुझे मुश्ताक अहमद जो विजिलेंस रजिस्ट्रार थे उसके घर ले जाया गया। उस टाइम ईद का समय था, जो जो रमज़ान का महीना कहते हैं, इफ्तार इफ्तार पार्टी जो उनकी होती है उसमें सब वहाँ पे जाकर जो मुझे दिखा ना, मतलब वो डरा देने वाला था। मुझे आज भी याद है तीस औरतों के बीच, तीस तो होंगी सर, गिनती तो नहीं, बीस से तीस ज़रूर होंगी, बैठा दिया गया और वहाँ पे मुझे ज़बरदस्ती बीफ खिलाने की कोशिश की गई। मतलब औरतें।
आज हमारे साथ एक देश की बहुत बहादुर बेटी तारा सहदेव है। तारा सहदेव जी किसी परिचय की मोहताज नहीं है। भारत के लिए वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेली हैं। तारा सहदेव जी का परिचय एक खिलाड़ी के तौर पर नहीं है, बल्कि तारा सहदेव देश की ऐसी बहादुर बेटी हैं जिन्होंने सनातन पर चोट करने वाले जिहादियों से टक्कर ली और उनको सजा दिलाने का काम किया। तारा सहदेव ना कभी डरी, ना कभी झुकी, ना कभी रुकी। आज बड़े सौभाग्य की बात है कि बहन तारा सहदेव हमारे साथ हैं। उनसे हम बात करेंगे उनकी पूरी जर्नी पर और उस संघर्ष पर जिस संघर्ष के बल पर उन्होंने जिहादियों को सजा दिलाने का काम किया। तारा जी नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्ते
तारा जी सबसे पहले तो ये बताइए कि आपकी जीवन यात्रा खेल के प्रति कब शुरू हुई?
सर, जैसा कि सभी जानते हैं मैं national shooter हूँ और कई बार मैंने पार्टिसिपेट किया है अलग अलग चैम्पियनशिप में। तो सर मैं एक राजपूत फैमिली से बिलोंग करती हूँ, सहदेव फैमिली। तो शुरू से बचपन से ही सर हमारे फैमिली में क्रेज़ था कि राइफल, लोग शिकार करना, ये सब दादा परदादा के समय से सुनते आए हैं।
बट बेटियों को ना कहीं ना कहीं रसोई तक सीमित रखा जाता था। तो मेरे अंदर बहुत जिज्ञासा थी कि मैं भी भाई लोगों के जैसे ही अपना वो जो कहते हैं ना परंपरा आगे बढ़ाऊं। तो इसी माध्यम से मैंने अपना पापा को, अपने माँ को बताया कि मैं शूटिंग करना चाहती हूँ या मैं डिफेंस में, एक्चुअली मैं सर ऑफिसर बनना चाहती थी, क्योंकि मुझे क्रेज़ था कि उनके पास बहुत पावर होता है, वो देश के लिए कुछ करते हैं, तो मुझे वैसा बनना था। फिर उसी दौरान मेरे स्कूल में जब मैं क्लास एट में थी तो मेरे इंटर स्कूल कंपटीशन हो रहा था जिसमें मुझे पार्टिसिपेट करने का मौका मिला। कहते हो ना जब आप लाइफ से कुछ मांग रहे हो और लाइफ आपको देती हो, तो बस ऐसा ही कुछ हुआ और मैंने पार्टिसिपेट किया। विद इन वन वीक की ट्रेनिंग में मुझे इंटर स्कूल कंपटीशन में गोल्ड मेडल आया। तो कहीं ना कहीं फिर पापा जी ने भी हाँ कर दी कि ठीक है, अगर अच्छा लगता है तो आप आगे बढ़ो उसमें। तो सर मैं अपने घर से, अपने परिवार की पहली बेटी थी सहदेव फैमिली से जो स्पोर्ट्स में आगे बढ़ रही थी। तो फिर साथ ही साथ सबका सपोर्ट मिलना स्टार्ट हुआ, तो वहाँ से सर मेरी जर्नी स्टार्ट हुई। उसके बाद मैंने इंटर स्कूल चैम्पियनशिप, फिर जब मैं कॉलेज में आई यूनिवर्सिटी चैम्पियनशिप खेलना, नेशनल शूटिंग चैम्पियनशिप, कई बार मैंने नेशनल गेम्स में अपने झारखंड को रिप्रेजेंट किया। फिर इसके साथ मैं international Singapore, Malaysia open championship के लिए आगे बढ़ी। बस यही सर, यही मेरा मतलब एक पैशन बन गया था। हर स्पोर्ट्स पर्सन के जैसे मेरा एक एम था कि मुझे 2016 ओलंपिक के लिए तैयारी करनी है और कहीं ना कहीं मैं उसी लाइन पे अपने आगे बढ़ रही थी।
यानी खेलों के प्रति आपका पूरा समर्पण था कि निशानेबाजी में आपको भारत के लिए गोल्ड जीतना है ओलंपिक में, उसके लिए आप मेहनत कर रही थी लगातार।
जी। हाँ जी। जी। हाँ जी।
तो आपकी प्रैक्टिस कहाँ होती थी?
अ, हमारी प्रैक्टिस एक्चुअली सर, क्योंकि झारखंड में पहले शूटिंग बहुत ज़्यादा फेमस गेम था नहीं, मैं झारखंड रांची से रहने वाली हूँ, तो जब हम कर रहे थे तो एक खुद हम स्ट्रगल कर रहे थे कि हमारे पास शूटिंग रेंज प्रॉपर नहीं थी। बट 2011 में नेशनल गेम्स हुए रांची में, जब होटवार शूटिंग रेंज बना, फिर सर प्रॉपर हमें एक रेंज मिला जहाँ पर हम प्रैक्टिस करते थे, होटवार शूटिंग रेंज पे, वहीं पे हमारी प्रैक्टिस कंटिन्यू हुई सर।
अच्छा, ये कहा जाता है तारा जी कि खिलाड़ी का जीवन बड़ा अनुशासन में होता है, वो पूरे अपने दिनचर्या को एक अनुशासन में बांध के रखता है।
जी।
तो इस जब आपकी जो यात्रा थी खेलों के प्रति, इसमें आपका जीवन कैसा था प्रतिदिन का?
सर आपने सही कहा, मतलब एक आर्मी का डिसिप्लिन होता है और एक स्पोर्ट्समैन का डिसिप्लिन होता है। लाइफ में फाइट करना, जो आप कह सकते हो, लोग मुझे आज कहते हैं कि आप एक फाइटर हो, तो मैं ये कहूँगी कि अगर आपकी लाइफ में स्पोर्ट्स है तो आपको वो लड़ना, हारना, जीतना सब कुछ सिखाता है, अपने आप को हर रूटीन में रखते हुए। क्योंकि सर मैंने जो किया है वो अपनी लाइफ में मतलब सब चीज़ को एक तरफ करते हुए आप किसी एक चीज़ पे फोकस कर पाते हो, आपको वो जो मेंटल स्ट्रेंथ है सर वो स्पोर्ट्स देती है।
ये कहा जाता है कि निशानेबाजी जो है वो दिमाग का खेल है, उसमें बहुत ज़्यादा फोकस करना पड़ता है, आपको ध्यान लगाना पड़ता है।
जी।
तो आपकी जो प्रैक्टिस थी वो योग और ध्यान पे भी थी?
हाँ सर, जैसा कि आपने सही कहा, क्योंकि शूटिंग का नाम ही है ध्यान, जैसा जितना पेशेंस लेवल आपके अंदर होगा उतना अच्छा परफॉर्मेंस आप देते हो। तो हमारा वो दिनचर्या में शुरू ही होता था सर योग के साथ। सुबह का हमारा जो सेशन होता था, हमें योग करना, मेडिटेशन कराना, फिर शूटिंग का घंटों घंटों में प्रैक्टिस करना होता था। आप किसी राइफल को लेकर घंटों एक जगह पे खड़े रहते हो, तो वो जो आपके अंदर पेशेंस होना चाहिए, फिर उसके साथ ही आपका जो एकाग्रता होता है वो कहीं ना कहीं भटके ना, इसके लिए घंटों सर हम प्रैक्टिस करते थे। फिर साथ ही साथ आपका फिजिकल वर्कआउट, कि आप फिट हो तभी आप आठ के जी छः के जी का राइफल लेकर कंटिन्यू खड़े रह सकते हो। तो सर वो एक प्रोसेस रहता है कि आप सुबह योग करते हो, पूरे दिन आप प्रैक्टिस करते हो, या फिर अपनी पढ़ाई स्कूल, क्योंकि हम स्कूल के बच्चे थे तो स्कूल जाना, स्कूल से वापस आकर अपनी प्रैक्टिस करना, फिर क्योंकि सर एक जोश था कि हम कर रहे हैं और हमें देश के लिए कुछ करना है, तो वो आपको बहुत मोटिवेट करता है ऐसा सब कुछ करने के लिए।
आपकी जो यात्रा थी बहुत अच्छी चल रही थी और फैमिली भी आपकी एक रॉयल फैमिली है जिससे आप संबंध रखती हैं और एक बहुत डिसिप्लिन में रहने वाली आप खिलाड़ी थी।
जी। जी।
इस सब दरमियान, इस सब चीज़ों के बीच में ये रकीबुल हसन कहाँ से आप, आपकी ज़िंदगी में आए?
सर कहते हैं ना जब बुरा समय आता है तो कहीं ना कहीं कुछ ऐसा होता है। तो मेरे लाइफ में मैं ये कहूँगी कि अ, 2014 के स्टार्टिंग में ही मेरी मदर की डेथ हो गई अचानक। अ, कैसे अकस्मात कहेंगे कि वो सोई और सुबह उठी नहीं। वो समय मैं मानूँगी मेरी लाइफ का टर्निंग पॉइंट था, क्योंकि मैं अपनी मदर से बहुत ज़्यादा कनेक्टेड थी। तो हमारी सोसाइटी में सर एक है कि जैसे ही आ, समझ लो आप बेटी हो, मैं उस टाइम मुझे याद है 22 साल की हो गई थी सर, तो उसमें हमारा वो हो जाता है कि आप 18 पार करते हो, 22, 21, 22 की होती हो तो शादी का समय हो गया। मदर के डेथ के बाद सर ऐसा प्रेशर आना शुरू हुआ कि मतलब अचानक माँ की मौत हुई तो सब डर गए थे सर, क्योंकि पापा बहुत कमज़ोर पड़ गए थे मदर के अचानक डेथ के बाद। तो परिवार वाले जितने भी थे हमारे, उनका कहना था कि भाई अगर अचानक से ऐसे माँ का डेथ हुआ है, आज आप हो, आप अपने रहते अपनी बेटी को सेट कर लो, विवाह करा दो कि कहीं आगे चलकर इनको दिक्कत ना हो। तो उस टाइम सर एक ऐसा व्यू बन गया, क्योंकि मेरे सर लाइफ में शादी वर्ड था ही नहीं उस 2014 से पहले, क्योंकि मेरा बहुत क्लियर था, माँ ने कहा था अपनी पढ़ाई पूरी करोगे, लेकिन अचानक उसके जाने के बाद मेरी लाइफ बदल गई। फिर मुझे लगा कि ठीक है, अगर सबको ऐसा लगता है तो मैंने पापा से इतना ही कहा कि कुछ भी हो, आप जहाँ रिश्ता करोगे मैं कर लूँगी, बट इतना है कि मैं अपनी शूटिंग छोड़ना नहीं चाहती हूँ, क्योंकि मेरी माँ सर हमेशा चाहती थी कि मैं देश का नाम रोशन करूँ, तो मैं उसके सपने को इस वजह से टूटते नहीं देखना चाहती थी। तो पापा ने कहा ठीक है बेटा, कोई भी रिश्ता हो हम इस बात का ध्यान रखेंगे कि तुम्हारी शूटिंग कभी ना छूटे। ऐसे ही हुआ सर। इसी दौरान मुश्ताक अहमद, जो मेरे केस में आपने सुना होगा विजिलेंस रजिस्ट्रार है, जिसको सज़ा मिली है 15 साल की, वो शूटिंग रेंज आते थे सर कई बार, क्योंकि सरकारी कैंप लगा था।
यहाँ मैं पूछूँगा, ये मुश्ताक अहमद किस हैसियत से आते थे शूटिंग रेंज पे?
सर क्योंकि वहाँ पे जिस मैं बता रही हूँ होटवार शूटिंग रेंज है, वहाँ पे गवर्नमेंट ने कैंप ऑर्गेनाइज किया था जिसमें बाहरी लोग आ सकते थे। बाहरी इन द सेंस जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं या बड़े लोग
ये बाहरी लोग देखने आ सकते थे या पार्टिसिपेट करने?
पार्टिसिपेट कर सकते थे सर। पहली बार गवर्नमेंट ने ऐसा कोई कैंप ऑर्गेनाइज किया था।
ये आपकी झारखंड सरकार की तरफ से आदेश था?
हाँ जी, झारखंड की तरफ से था।
केंद्र सरकार का या केंद्रीय खेल मंत्रालय का ऐसा कोई आदेश नहीं है कि खिलाड़ियों की शूटिंग रेंज पर कोई बाहरी व्यक्ति आ जाए।
नहीं नहीं नहीं। हाँ जी, वो उन्होंने ओपन कैंप ऑर्गेनाइज किया था सर, जिसमें कि जो नए लोग हैं वो आकर सीखे।
तो
तो मैंने जो पहली बार मेरा मिलना हुआ था मुश्ताक अहमद भी, जो मैंने देखा उस इंसान को रेंज पे ही देखा तब सर।
तो ये रेंज रेंज पे क्या निशाने लगाने आते थे?
हाँ सर, मतलब मुझे लगता है निशाना भी, क्योंकि वो 50 मीटर रेंज पे कई बार उनके पास खुद के गार्ड्स के बंदूक होते थे और उनके फ्रेंड डीएसपी आते थे, बहुत से लोग आते थे सर इनके साथ, तो वो लोग अक्सर आकर फायरिंग किया करते थे। क्योंकि मैं सर 10 मीटर की शूटर थी, क्योंकि मैं सीनियर 2004 से मैं वहाँ पे कर रही हूँ सर एज अ शूटर।
तो ये जो अधिकारी जो आते हैं वहाँ के राज्य सरकार के या आम आदमी आते हैं शूटिंग रेंज में खिलाड़ियों के बीच में, तो ऐसा कोई कोच आपका नहीं था कि वो जो एक तरफा करे कि भाई खिलाड़ी इस समय प्रैक्टिस करेंगे और आम आदमी इस, इस समय करेंगे और जो सरकारी आदमी है वो इस समय करेंगे?
सर उसमें क्या था ना कि उन्होंने एक बॉन्ड कर रखा था कि जैसे लेन होता है, मान लो एक शूटिंग रेंज पे 50 लेन है, 50 आदमी साथ खड़ा होता है ना, तो उन्होंने सिर्फ ये डिवाइड किया था कि ये जो lane number one two thirty है उसमें मतलब जो शूटर्स रेगुलर प्रैक्टिस करते हैं वो करेंगे, जो आउटसाइडर्स हैं या जो नए खिलाड़ी हैं वो उधर प्रैक्टिस करेंगे दूसरी तरफ।
ओके।
तो क्योंकि सर समय का एक बंधन होता है शूटिंग में, आप सुबह 9 बजे से स्टार्ट होता है और वो 4 बजे ख़त्म होता है, तो इस दौरान उनको ये कैंप का ड्यूरेशन उन्होंने यही रखा था।
तो आ, सबसे पहले ये जो दोषी है मुख्तार, इससे मुलाकात आपकी हुई शूटिंग रेंज में?
हाँ जी, और उसने ही एक्चुअली मेरे पहली बार भाई को अप्रोच किया।
हाँ।
मुझे पता नहीं था सर उन्होंने क्या देखा, क्या समझा या वो क्यों आए थे, बट अब लगता है कि वो सब चीज़ एक षड्यंत्र के तहत ही हुआ था। जब मुझे याद है मेरे भाई ने बताया था कि मुश्ताक अहमद जो आते हैं विजिलेंस रजिस्ट्रार, उन्होंने तुम्हारे रिश्ते की बात कही है, क्योंकि वो हमारे डिस्ट्रिक्ट के जज रह चुके थे सर। उन्होंने अपना परिचय दिया प्रॉपर, उन्होंने फिर पापा जी से फ़ोन के माध्यम से भैया से बात किया कि मैं आपके डिस्ट्रिक्ट का जज रहा हूँ, मैं मुझे पता है कि आपकी पत्नी का देहांत हुआ, मतलब सर वही शोक संवेदना उन्होंने जताया। फिर उन्होंने प्रॉपर आया कि बोले कि मैं आकर बात करना चाहूँगा आपसे। तो सर जैसा कि मैंने बताया घर पे बात चल रही थी, उसी दौरान इस इंसान का आना हुआ। फिर सबसे बड़ी बात ये थी सर कि वो एक ऐसा रिस्पेक्टेड इंसान था जिसको मेरे फादर जानते थे कि हाँ भाई आप हमारे जज, जज बहुत बड़ी बात हो जाती है सर जब आप एक हाँ, तो सर मेरा जो था ना एक सहदेव फैमिली अगर किसी को देख रही है तो हमने, मैं तो नहीं जानती थी कौन है रंजीत, या मेरा परिवार नहीं जानता था।
हाँ, जिला जज तो अपने आप में बड़ी बात होती
जब वो इंसान सामने लेकर आया तो उसने ये विश्वास दिलाया कि सर अगर मैं आपके पास आया हूँ तो आप समझ सकते हो कि इंसान सही होगा। फिर उसने उनको इंट्रोड्यूस, जब मुझे याद है रेंज पे ही वो लेकर आया था रंजीत सिंह कोहली को, जो आइडेंटिटी मुझे बताई गई या मेरे परिवार को बताई गई। पहली बार जब मैंने उस इंसान को देखा था तो रेंज पर ही मिले थे सर हम लोग, क्योंकि हम प्रैक्टिस करते थे सिमाली में।
तो मुश्ताक अहमद ने कहा कि रंजीत कुमार कोहली हैं और ये कोलकाता के एक व्यापारी है।
जी। रंजीत सिंह कोहली हैं सर, और वो ऐसे तो रांची के रहने वाले थे, और उन्होंने बताया कि इनका कौशल बायोटेक प्राइवेट लिमिटेड कर कर एक संस्था है जो रांची में ही काम करती है सर। इसकी वजह से वो कोलकाता मुंबई आना जाना करते हैं, क्योंकि उनके फादर की देहांत हो चुकी है जैसा उन्होंने बताया, और उनकी मदर थी उनके साथ, एक बहन थी जिनकी शादी हो चुकी थी।
अच्छा, तो आपके बहन जी आपके पिताजी से भी मिलवाया इनको?
हाँ जी, हाँ जी।
मिलवाया। तो जो पापा थे उन्होंने ये इस कोहली के घर की कोई तहकीकात वगैरह की?
किया सर प्रॉपर, पापा भी गए थे, पापा मिलने गए थे उनके घर पे।
जी।
उनके फादर इनकम टैक्स में वहाँ पे कुछ ऑफिसर तो नहीं सर कहेंगे, क्लर्क लेवल के थे जो पटना में काम करते थे। वहाँ मेरी मौसी के माध्यम से जो वहाँ की लोकल है उनसे इंक्वायरी कराया और सही पाया सर, वहाँ पे उसके फादर रहते थे।
यानी कि ये इतना बड़ा गहरा षड्यंत्र था कि जब आपके फादर ने रंजीत कुमार कोहली की तहकीकात कराई तो वो पूरी सही निकली कि ये आदमी रंजीत कुमार कोहली है।
जी। आइडेंटिटी भी सर, जैसे आप आज मुझे पहचान रहे हो तो मेरी जो आईडी प्रूफ्स है जो भी हमने देखा, क्योंकि हमने उस माध्यम से मांगा कि भाई हमें आपके लिए पूरा बायोडाटा आप हमें दीजिए, उसने प्रॉपर जो दिया तो सर उसके जितने भी, जो कहते हैं ना आपने पहचाना कैसे नहीं कि उसके फ्रेंड, सर उसके जितने भी फ्रेंड थे ना सर, डीआईजी, डीएसपी, जज, मतलब ऐसे रिस्पेक्टेड लोग सर, मंत्री, तो मतलब दोस्त, कोहली के दोस्त के रूप में मिले सर सब लोग।
हाँ। जी जी। ये सब कोहली के दोस्त थे या मुश्ताक अहमद के? अच्छा, वो आपसे मिलते थे।
जी, लगभग हर दिन कोई नए दोस्त के, आज कोई डीआईजी आ रहा है, कोई डीएसपी आ रहा है, कोई एसपी आ रहा है।
अच्छा, रांची में ये शख्स कहाँ रहता था?
सर यहाँ मेन रोड करके एक जगह है, ब्लेयर अपार्टमेंट है वहाँ, उसमें उसका रहना होता था।
अच्छा, फिर आपके उनकी नज़दीकियाँ बढ़ी आपके साथ?
सर नज़दीकियाँ तो क्या ही बढ़ना था, मेरा जैसा मैंने आपको बताया कि परिवार की तरफ से बिल्कुल साफ था कि आप लड़की को देखें। मेरा सर शूटिंग जो कहते हैं ना सर, शूटिंग रेंज ही मेरी लाइफ थी। मुझे सुबह से शाम में रहती थी, तो मेरा ये था कि भाई आप देख लो, कल के डेट में आप ये ना कहो कि आप इनसे क्यों बात कर रहे हो, आप ऐसे कपड़े क्यों पहन रहे हो, कि मेरा ये दिनचर्या है, मैं इसी हिसाब से जीती हूँ। तो सर इस हिसाब से ऑब्वियस वो रहे, क्योंकि भाई भी मेरे साथ शूटिंग करता है, भाई भी साथ रहता था, मुश्ताक अहमद कई बार सबने लंच किया पूरे शूटर्स के साथ। तो सर इस तरीके से इन लोगों का घुलना मिलना स्टार्ट हुआ। फिर फादर से इन्होंने बोला कि अगर आपको सही लगता है तो अब आप रिश्ते की बात करें। फिर सर दोनों तरफ से सहमति होने के बाद सर मेरी 7 जुलाई को शादी हुई 2014 में।
यानी कि ये प्रॉपर रिश्ता हुआ देख देखने भालने के बाद, और ये इतना गहरा षड्यंत्र था कि जब आपके घर वालों ने इनकी तहकीकात की, ज़ाहिर सी बात है कि कोई अपनी बेटी की शादी करता है तो उसके देखता है कि होने वाला आदमी कौन है, उसका परिवार कौन है, कहाँ रहता है।
हाँ जी। जी। सर मुझे याद है जब रेडिसन ब्लू में बहुत धूमधाम से शादी हुई थी सर, जब मेरा वरमाला इसलिए नहीं हुआ था क्योंकि वहाँ के एक विधायक इंदर सिंह नामधारी नहीं आए थे, वो उसकी तरफ से आने वाले थे। मतलब सर ऐसे रिस्पेक्टेड लोग आए थे ना शादी में कि आपको लगता है मतलब इससे ज़्यादा कोई हो ही नहीं सकता। कहते हैं ना सर बात सिर्फ पावरफुल की नहीं है, आपके दोस्त, आपके लोग, आपकी पहचान होती है।
तो ये शादी का सारा जो आयोजन था ये भी हिंदू पद्धति से हुआ, सनातन पद्धति से हुआ, उस उसको देख के भी आपको कोई शक नहीं हुआ।
जी। हाँ जी। नहीं सर, क्योंकि हिंदू रीति रिवाज से हमारा जो होना होता था वो सब कुछ उसने किया। तो इस सर ऐसा एक भी पल नहीं था जिसमें आपको ये ऐसा लग जाए ना कि जैसे हम कहते हैं ना सर कि मुसलमान का कोई तरीका अलग होता है या उनकी उनका रहन सहन अलग होता है, ऐसा उसने कुछ भी नहीं होने दिया सर जिससे इंसान कोई शक कर जाए उस पर।
तो ये जो षड्यंत्र था वो इतना गहरा था कि जब रंजीत कोहली उर्फ रकीबुल हसन का विवाह हुआ तो ये उसने पूरा जो विवाह का जो कार्यक्रम था वो इस तरह रखा कि देखने वालों को लगे कि सनातन पद्धति और हिंदू रीति रिवाजों के साथ विवाह हो रहा है, इसलिए सहदेव परिवार को भी कोई शक नहीं हुआ।
जी सर।
फिर आपको पहली बार बहन जी कब पता लगा कि ये आदमी का असली नाम रंजीत कोहली नहीं है बल्कि ये रकीबुल हसन है?
सर 7 जुलाई को जैसा मैंने बताया शादी के बाद मेरी विदाई हुई और उसके घर गई मैं, क्योंकि रांची में ही उसका घर था, रांची में ही मेरी शादी हुई थी। सा-, 7 जुलाई को सर उन लोगों ने कहा कि आप रेस्ट करो, क्योंकि सर उस दिन मुझे फीवर था, तो उन्होंने कहा आप रेस्ट करो और फिर हम सुबह बात करते हैं। सर मुझे याद है इस दौरान हमारे घर वाले कई बार आए गए थे शादी के दौरान, सर घर पे आना जाना हुआ था, सगाई हुई थी। तो सर उसके घर में जैसे एक हिंदू परिवार, हमारे यहाँ भी आप देखोगे मंदिर होना और ओम का चिन्ह होना, जो भी हमारा एक पहचान होता है, कहते हैं सर जो रहन सहन होता है, सर वहाँ पे वो जो स्वास्तिक, वो जो गणेश जी की मूर्ति, वो सब कुछ हट गया सर सुबह 8 तारीख को, 8 जुलाई को।
जब आप पहुंची?
हाँ, मैं जब पहुंची तब तक तो था सर 7 जुलाई को, जब सुबह मैं उठी ना 8 जुलाई, तो हर जगह पे वो मक्का मदीना का फोटो और अल्लाह का सिंबल, ग्रीन जो जहाँ पे मुझे आज भी याद है लाल चुनरी था माता का, वहाँ पे वो ग्रीन दुपट्टा आ गया।
हाँ। हाँ।
तो सर मुझे ऐसा लगा कि पता नहीं मैं कहाँ पहुँच गई हूँ। मतलब आप सोच के देखो, आप रात में किसी अपने घर पे सोते हो और आपको ऐसे सुबह लगेगा कि आप पता नहीं किस अनजान जगह आ गए हो। तो मैंने भागकर, कोई भी सर घबरा जाएगा क्योंकि वो मेरा पहला सुबह था वहाँ पे। तो मैं भागते हुए, मतलब मैं रूम में थी, मैं भागते हुए ड्राइंग रूम में पहुंची कि भाई ये क्या है, मतलब। तो मुझे आज भी याद है सर उसकी माँ, वो जिसको सज़ा हुई है कौशल रानी को, आ, कितने साल की होंगी सर, 82 की तो तब थी, जैसा उसने कहा था मैं 82 साल की हूँ। तो सर वो औरत ज़ोर ज़ोर से हंसना शुरू हुई कि मतलब मुझे याद है उसने कहा था सर मैं तुम्हारी माँ हूँ, तुम्हें बेटी के जैसे रखूँगी। और उधर से उसका बेटा बोलता है कि तुम देख लो यही तुम्हारा ज़िंदगी है। मैंने बोला ये क्या हो रहा है, मतलब सोच सकते हो सर कल मेरी रात को शादी हुई है, आज वो इंसान मुझसे ऐसे बिहेव कर रहा था जैसे पता नहीं मैं कहीं फंस गई हूँ उनके चक्कर में।
और लिटरली उसने कहा कि मैं अब तुमको अगर जीना है तो जैसा मैं कहूँगा वैसा करना है, वैसे ही उसकी माँ ने कहा। तो मैंने बोला आप लोग क्या कहना चाहते हो? तो उसने कहा कि भाई हम मुस्लिम हैं और तुम्हें अब अगर इज्जत से रहना है, क्योंकि तुम्हारे घर वालों ने तो तुम्हें शादी करके भेज दिया, लेकिन मेरे लिए या मेरे परिवार के लिए तुम तब तक मेरी पत्नी नहीं होगी जब तक तुम निकाह नहीं करती हो। तो सर मेरे लिए उस टाइम ऐसा था कि शायद ये एक मजाक है, क्योंकि मैंने कभी सपने में भी ऐसा नहीं सोचा होगा सर, कोई भी नहीं सोच सकता है। मैंने बोला कि मैं आपसे शादी करके यहाँ आई हूँ, प्रॉपर सर रीति रिवाज जी, मेरे परिवार ने, मेरे पापा ने कन्यादान किया, विधि मतलब विधि विधान से सर सब कुछ हुआ है।
हिंदू रिवाजों से। हाँ जी।
लेकिन सर वो मुझे ऐसे ट्रीट करने लगा कि तुम मेरे लिए एक पराई औरत हो और तुमको मैं तब वैल्यू दूंगा जब तुम निकाह करोगी। मैंने बोला आपके मानने या ना मानने से मैं आपकी पत्नी नहीं होंगी। मतलब सर ऐसा था कि मैं किसको मनाऊं सर उस चीज़ के लिए।
उसकी जो माँ थी वो भी उस, उनकी हमें हमें लाई।
हाँ सर, वो तो मैं बता रही हूँ ना, वो जोर जोर से हंस रही थी, जैसे आप समझते हो सर किसी को आपने शिकार किया हो और वो शिकारी के जाल में कोई फंस गया हो, वैसा बिहेव था।
फिर, फिर आप, फिर आपने अगला आपका कदम क्या था?
सर मैंने पहले तो यही सबसे पहला सर आपको परिवार ही अपना याद आएगा। मैंने बोला मुझे मेरा फ़ोन इन्होंने सर हटा लिया था। मैंने बोला मुझे मेरा फ़ोन दीजिए, मुझे अपने पापा और भैया से बात करना है कि आप लोग मेरे साथ क्या कर रहे हो। तो सर पहले दिन ही उसने ये कह दिया कि तुम किसको बुलाना चाहती हो, अपने बाप और भाई को, जो टोन था सर उसका। मैंने बोला कि और किसको बुला सकता है इंसान, आप मेरे साथ क्या कर रहे हो, मेरी कल शादी हुई है, मतलब मैं किसी को तो बताऊं। तो उसने सिंपल कहा सर कि देख लो, अगर तुम चाहती हो तुम्हारा बाप जिंदा रहे, तुम्हारा भाई जिंदा रहे, तो तुम जो हम कह रहे वो कर लो, वरना तुम्हारे भाई को हम रेप केस में फंसा देंगे झूठे, बाप को तुम्हारे, क्योंकि मेरे पापा सर ऑलरेडी बीमार चल रहे थे, आर्म्स एक्ट में फंसा देंगे और कोर्ट के चक्कर काटते वो मर जाएगा। तब मुझे लगा सर कि मैं कहीं ना कहीं किसी गलत जगह पे फंस गई हूँ। मुझे नहीं पता था उस टाइम क्या था। उस टाइम उसके गार्ड थे सर, दो पुलिस वाले खड़े थे, तो मैंने उनको बोला पुलिस, हाँ सर, मुझे आज भी याद है वो जो पुलिस के गार्ड थे वो जज के थे एक्चुअली, जो बाद में हमें पता लगा आगे चलकर।
ये उनके सामने ही बात कर रहा था। अच्छा, जज के सिक्योरिटी गार्ड ये रकीबुल लेके घूमता था।
जी। हाँ जी सर। तो मैंने उनसे प- क्योंकि सर एक समझ रहे हो आम आदमी सर पुलिस की वर्दी देखकर ये विश्वास करता है कि आप हो तो हम सुरक्षित हैं। मैं उनके पास गई कि सर आप देख रहे हो क्या हो रहा है, बोले कि मैडम जो साहब बोल रहे हैं वो कर लो। मैंने बोला ये मतलब कैसे समझ सकते हो सर, मुझे समझ ही नहीं आ रहा था मेरे साथ हो क्या रहा है। कुछ देर बाद ही सर मुश्ताक अहमद घर पे पहुंचे, उसी रकीबुल के घर पे पहुंचे। तो मैंने बोला कि सर आप ही थे जो इस इंसान को लेकर आए थे आप। मुझे लगा था ना सर जब वो आया मुश्ताक अहमद कि मैं बच जाऊंगी, कि वो इंसान आ गया जिसने मुझे इस इंसान से मिलाया था। सर वो अंदर आते वो इंसान तो एक अलग ही इंसान बन गया। उसने कहा कि भाई जो जनाब रकीबुल खान साहब कह रहे हैं वो कर लीजिए मोहतरमा। वो सब वर्ड सर मेरे ना कान में ज़िंदगी भर गूंजता रहेगा।
तो मैंने बोला सर आप ऐसे अगर करोगे तो मतलब किस पे इंसान यकीन करेगा? मैं तो इस इंसान को जानती भी नहीं थी। सर कहते हैं ना जब आप किसी के प्यार में अंधे हो या एक रिलेशन में हो तो आप अपने आप को पछतावा दोगे। मुझे ये कहा गया था कि आज आपकी शादी हो रही है, आप इनको समझना आपके पति बनेंगे। मैंने बोला इस इंसान से तो मेरा कोई रिश्ता है ही नहीं एक तरीके से। मतलब सर दो महीने में क्या ही होना था उसके साथ फिर।
एक तरह से मुश्ताक अहमद ने आके आपके ऊपर प्रेशर डाला कि अब आपकी जीवन जो है यही है, आप अपना धर्म परिवर्तन कर लीजिए और जैसे रकीबुल हसन कहता है वैसा कीजिए।
प्रॉपर सर उसने मुझे याद है सर वो आया था ना तो काला और सफ़ेद रंग का वो कपड़ा लेके आया था मेरे लिए पहनने के लिए। तो सर हमारे हिंदू सनातन धर्म में वही मैंने कहा कि सर हमारे यहाँ तो टच भी नहीं करते, कहते हैं जो सगुन मानते हैं इस चीज़ को। और आप मुझे आज के दिन ही ये बोलते हो कि मैं ये सूट काला और सफ़ेद रंग का पहन कर आऊँ, बोले कि मोहतरमा अब आप हिंदू नहीं हो। मतलब मुझे ऐसा उसने लिटरली कह दिया सर जैसे मैं पता नहीं पाकिस्तान पहुँच गई या किसी इस्लामिक कंट्री की मैं कहीं और पहुँच गई हूँ। मैंने बोला सर मैं तो हिंदू ही हूँ। और तब भी मुझे याद है सर क्योंकि शादी हुआ था, हाथ में मेहंदी चूड़ा, समझ सकते हो क्या हाल होगा सर उस टाइम। तो उन्होंने कहा कि इज्जत चाहती हो तो लिटरली उसने ये कह दिया सर कि नहीं तो बिस्तर यही रहेगा, लोग बदल जाएंगे। तुम मुश्ताक अहमद सर, मुश्ताक अहमद का ये सब था।
ये मुश्ताक अहमद बोल रहा है ये बात। और उस समय उसकी माँ रकीबुल हसन की और गार्ड और सब मौजूद हैं।
उसका गार्ड, वो दो गार्ड जी सर, सब सब मौजूद थे सर।
जी।
तो मैंने बोला सर मुझे नहीं समझ में आ रहा है। फिर मैं भागती हुई सर रूम में गई, मुझे कहाँ भागोगे आप, मतलब मुझे लग ही नहीं रहा था कि मैं या तो मर जाऊँ, मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं क्या करूँ और किससे मदद मांगूँ। फिर रकीबुल आया, उसने बोला कि देखो, बहुत अच्छे से उसने मुझे समझाने की कोशिश की कि आप तीन बार कबूल है बोल दो, फिर आपकी लाइफ में सब अच्छा हो जाएगा। तो मैंने बोला क्या मेरे तीन बार कबूल है बोलने से आप हम दोनों आराम से रहेंगे एज ए हस्बैंड वाइफ, क्योंकि मेरी शादी हुई थी सर जैसा कि मैं बताते आई रही थी। तो उसने कहा कि हाँ आप तीन बार बस कबूल है बोलो, फिर मैं पति पत्नी के जैसे हम खुशी से रहेंगे, अच्छे से रहेंगे। मैंने बोला ठीक है, अगर आपको ऐसा लगता है, धोखा तो आपने मुझे दिया है, लेकिन सर मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं था कि मैं कहाँ भागूं। एक दिन में मेरे पास ये हिम्मत नहीं थी कि मैं अपने पापा भैया को मरता देख लूं या मैं कहाँ भागूं, क्योंकि पुलिस सामने खड़ी थी, जज सामने खड़ा था।
आप एक तरह से डर गई थी और आपका फ़ोन उन लोगों ने अपने पास रख लिया था।
जी। अपने पास रख लिया था जी सर।
आप मानसिक दबाव में भी थी और परेशान भी थी।
बहुत ज़्यादा सर, आप सोच भी नहीं सकते ना एक लड़की को उस समय कैसा एहसास हो रहा होगा कि मेरी ज़िंदगी एकदम से कैसे पलट गई और मैं कहाँ पहुँच गई हूँ। फिर यही हुआ सर, उसने बोला कि जैसा सर हमने पिक्चर में देखा है, क्योंकि मैंने कभी निकाह नहीं देखा था लाइफ में अपनी, मूवीज़ में देखा था सर, पर्दा खींचा जाता है, दो लड़के इधर लड़कियां इधर बैठती हैं। तो वैसे ही सर जब मैं बाहर आई, मैंने वो सूट तो नहीं पहना जो उस आदमी ने दिया था, जो हमारा नॉर्मल कपड़ा था मैं पहनकर बाहर आई। शाम का समय हो चुका था सर, लगभग तीन चार बजे होंगे। जब बाहर निकली तो सर ड्राइंग रूम का पर्दा खींच रखा था इन्होंने, इस साइड में सिर्फ इसकी मदर और एक सर्वेंट थी जो मेरी विटनेस भी है केस में, और उस साइड से पंद्रह से बीस मुसलमान।
ये सर्वेंट जो है ये हिंदू थी मुस्लिम है?
हिंदू थी सर, जो सर्वेंट थी वो बच्ची थी सर, बहुत छोटी।
अच्छा, जो छोटी बच्ची उसके घर में काम करती।
हाँ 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 हाँ, आपने देखा होगा वो विटनेस में भी थी।
और पर्दे के उस साइड से पंद्रह से बीस मुसलमान जेंट्स बैठे थे, जिसमें एक काजी जो कहते हैं वो लोग, और वो कुछ पढ़े जा रहे थे उनका जो कुछ भी होता है मुसलमान का। तो उसके बाद सर इन्होंने मुझे बिठाया, बस बोला कि आपको जो हम पूछेंगे आपको कबूल है तो आपको तीन बार कबूल है बोलना है। मैंने बोला ठीक है। उतने तक भी मैंने सर अपने आप को मनाया कि चलो ठीक है, अगर आपको लगता है कि मेरे ये बोलने से।
आपको ये लग रहा था कि मैं ये बोल के और यहाँ से भागूं किसी तरह बाहर और अपने माँ बाप को जाके खबर दूं,
सर मुझे वहाँ से मुझे वहाँ से निकलने के लिए एक हिम्मत और एक समय चाहिए था सर।
इसलिए आपने कहा चलो मैं ये भी कर लेती हूँ, मैं किसी तरह से यहाँ से बाहर निकलूं।
जी सर। जी सर, कि उनको यकीन हो, उनको यकीन हो कि हाँ जो हम बोल रहे हैं ये लड़की कर रही है, क्योंकि सर वहाँ पे जिस जो परिस्थिति थी मैं वहाँ से निकल कर कहीं जा ही नहीं सकती थी।
हाँ, उस परिस्थिति में आपका मेन जो उद्देश्य था कि ये जैसे कहते हैं मैं फिलहाल कर लेती हूँ और मैं यहाँ से निकलूँ पहले, तभी मैं कुछ कर पाऊंगी।
जी। जी सर। जी। ऑब्वियस है, क्योंकि जब आप जिंदा रहोगे तभी तो आप अपनी बात मैं अपने भाई और पापा तक सही रूप से पहुंच पाऊंगी। तो सर हुआ ऐसा हुआ नहीं जैसा मैंने सोचा था, क्योंकि उनका कुछ और ही प्लान था अपने तरफ से।
फिर फिर क्या हुआ?
काजी ने मुझे बोला, वो जब पढ़ रहे थे सर तो एक तरफ से उसने बोला रकीबुल हसन की नि, का निकाह सारा परवीन से होता है। फिर मैंने पूछा ये सारा परवीन कौन है, तो मुश्ताक अहमद पर्दे के साइड आए, सिर्फ मुश्ताक अहमद ही आया था। उसने कहा आज से आप सारा परवीन हो। तो सर इसी जगह पे मैं रुक गई कि भाई मेरा सिर्फ आपने ये कहा था कि तीन बार मैं कबूल कहूँगी क्योंकि ये मुस्लिम है, ये मानता है कि ये मुस्लिम है, जबकि ऐसा है नहीं। लेकिन फिर भी उसने कहा कि जो कहा आपने मैंने यहाँ तक कर लिया, मैं अपनी आइडेंटिटी नहीं बदलूंगी। तो फिर उसने कहा कि मोहतरमा आपको अब तो आप कर ही नहीं सकते हो कुछ, आपको लिखना है। वो सर साइन लेकर आया पेपर का कि आप आज से आप ईमान में दाखिल, मतलब मैं कन्वर्ट हो रही हूँ मुस्लिम धर्म में, वो पेपर था सर प्रॉपर एक। तो मैंने बोला सर ये मैं ऐसा कुछ भी नहीं करूंगी, और मुझे कुछ समझ नहीं आया सर, मैं भागकर रूम में लॉक हो गई जाकर। बहुत देर तक सर वो लोग पीटते रहे, धमकी देते रहे। मैंने बस इतना था सर, मुझे लग रहा था कि ये सिचुएशन यहाँ से हट जाए, क्योंकि मैं सर कन्वर्ट नहीं होना चाहती थी, चाहे किसी भी तरीके से मैं तारा से सारा नहीं बनना चाहती थी। तो इसके लिए सर वो लोग, मुझे याद है लगभग एक डेढ़ घंटे सर हर तरीके से उन्होंने मार पीट, मतलब होता है ना सर दरवाजे को तोड़ने की कोशिश, कैसे भी आप खोलो, धमकी कि मैं पापा को कुछ कर दूंगा। मुझे इतना था सर कि तुरंत से मेरे पापा और भैया को कुछ नहीं करेंगे क्योंकि मैं इनके पास हूँ अभी। तो मुझे बस इतना विश्वास था कि भगवान ये समय बिता दे, फिर मैं, मुझे सच सर कह रहे हैं ना जो बीत रहा था, लेकिन मुझे खुद ही नहीं पता था आगे क्या होना है, मैं कब तक झेल पाऊंगी। लेकिन उस टाइम सर मैंने वो सारा परवीन बनने से उनको मना किया, जिसके बाद ही से उसने कहते हैं ना सर मेंटली टॉर्चर करना मुझे स्टार्ट किया।
फिर वो मौलवी और बाकी लोग चले गए।
सर मौलवी का मैंने सुना था, क्योंकि रूम फ्लैट था सर तो बहुत पास ही था। मौलवी ने कहा कि जब तक लड़की ईमान में दाखिल नहीं होती है, मीन्स कन्वर्ट नहीं होती है, तब तक ये निकाह मतलब लीगली वो मैं आपको सर्टिफिकेट नहीं दे सकता हूँ। तो फिर उस पर मुश्ताक अहमद बहुत ज़्यादा गुस्सा भी किया सर कि भाई किसी भी हालत में इस लड़की को कन्वर्ट करो, साइन करके मुझे दो। उसने रकीबुल को ये कागज़ देकर वो गया था सर। तो उस रकीबुल के ऊपर सर एक टास्क के जैसा था कि मुझे किसी भी हालत में कन्वर्ट करके और ये निकाह करवाना है। और उस पर जो प्रेशर था वो मुश्ताक अहमद जैसे लोगों का था। मुझे याद है एक एडवोकेट जनरल भी थे सर उस टाइम पे, मतलब उनकी सोसाइटी, हाँ sir, advocate general Sohail Anwar नाम था जो निकाह में भी आए हुए थे।
वो वो भी मुस्लिम थे? अच्छा, सोहेल अनवर जो झारखंड के एडवोकेट जनरल थे उस समय वो भी थे जो बराबर तारा सहदेव बहन के ऊपर दबाव डाल रहे थे कि आप धर्म परिवर्तन कीजिए और इस्लाम धर्म में पदार्पण कीजिए।
सर बस यहाँ से आप कह सकते हो फिर मतलब फर्स्ट डे से ही उसने पहली बार मुझे याद है जब उसने थप्पड़ मारा था तो मुझे लगा कि मैं सोचती रह गई सर इस इंसान ने मुझे थप्पड़ मार दिया। मतलब ज़िंदगी में सर कहते हैं ना बचपन में भी पापा मम्मी ने हाथ नहीं उठाया था, लेकिन उस आदमी ने एक धड़ाके से थप्पड़ मारा। फिर मैं भी वैसे पूछ रही थी कि आपने मुझे थप्पड़ मार दिया, मतलब सर कोई लड़की का कोई समझ रहे हो सर इज्जत मान सम्मान तो होता ही नहीं है उनकी नज़र में। मैंने बोला आपने मुझ पर हाथ उठाया, तो सर इतना कहने पे उसने मुझे बेधड़क पीटना शुरू कर दिया। सर उसी सर वो तो हंसती थी।
अब उसकी माँ भी वही थी उस समय? जब वो आपको मारता था तो उसकी माँ रोकती नहीं थी?
नहीं सर, वो इवन उसको मोटिवेट करती थी कि उसको उसका औकात दिखाओ कि वो कहाँ है, हम देश चलाते हैं। मुझे आज भी वर्ड याद है सर, मैं देश की रानी हूँ, ये मेरा बेटा है, हम देश चलाते हैं और तुम्हारा औकात क्या है। वो मुझे इस तरीके से पिटवाती थी सर कि मतलब आप समझ सकते हो, मैं नहीं बोल सकती हूँ कि वो बुजुर्ग ऐसा कोई किसी के लिए इतना इतना हिंसा अपने मन में रख सकता है।
तारा जी, आपने बहुत कष्ट झेला, बहुत संघर्ष सहा, बहुत बड़ी त्रासदी से आप निकली। इस सारे घटनाक्रम में कितने दिन आपने ये सब झेला और कैसे निकली आप?
सर मुझे जैसा मैंने आपको बताया शुरू पहले दिन से ही मेरा टॉर्चर स्टार्ट हुआ था, लेकिन जैसा कि उन लोगों ने किया, मेरे पापा और भैया का कई बार फ़ोन भी आया, क्योंकि शादी को सर सिर्फ 2-4 दिन हुए थे, पापा भैया कंटिन्यू फ़ोन कर रहे थे। उन्होंने सिंपली कहा कि मैं स्पीकर ऑन कर रहा हूँ कि मेरे परिवार वालों को शक ना हो कि मेरे साथ कुछ गलत हो रहा है, अगर तुम चाहती हो कि तुम्हारे पापा वहाँ जिंदा रहे तो तुम बस बोलो कि सब ठीक है। दो मिनट सर वो बात करते थे, हाँ पापा ठीक है, हम बिजी है कहीं जा रहे हैं। क्योंकि मुझे सर ये डर था कि मैं देख रही थी ना वो किस टाइप के लोग थे। मैंने उसके घर में A K forty seven, nine M M pistol जो सर इलीगल होते हैं, क्योंकि मैं खुद शूटर थी तो मुझे हथियार का ये पहचान था कि ये कौन से हथियार हैं जो लीगली हम रख सकते हैं। सर उसने यहाँ तक कह दिया कि भाई 2 मिनट मुझे नहीं लगेगा, तुम यहाँ फ़ोन करोगी वो वहाँ से यहाँ तक पहुँच नहीं पाएंगे। तो मैंने सर पापा को भी वही कहा कि पापा ठीक है। फिर उसकी माँ ने फ़ोन उठाना शुरू किया सर, क्योंकि मेरे घर वाले मेरे रिश्तेदार फ़ोन कर रहे थे मेरे फ़ोन पे, क्योंकि हर इंसान को था सर मेरी नई शादी हुई थी, हर इंसान पूछना चाहता था।
अच्छा, ऐसा होता है बहन जी के जैसे विवाह हुआ हिंदू धर्म में तो जो बेटी की विदाई हो जाती है दो तीन दिन बाद उसको लेके आते हैं पग फेरा, तो उसी के लिए बार बार पापा फोन कर रहे थे।
पग फेरा, हाँ जी सर, हाँ सर, उसी के लिए पापा का फ़ोन सोसाइटी वाले जो उसके पड़ोसी थे उन्होंने कहा कि आपकी बहू आई तो है, पग फेरा नहीं हुआ, क्योंकि वो भी सर एक पंजाबी कल्चर कोहली थे तो पंजाबी कल्चर को फॉलो करते थे।
हाँ जी।
तो उन्होंने कहा कि इसकी तबीयत ठीक नहीं है, तबीयत ठीक होते ही हम उसको भेजेंगे।
यानी कि बराबर में कोई कोहली फैमिली रहती थी?
नहीं, ये कोहली था सर रंजीत सिंह।
ये कोहली थोड़ी था।
कहने सर सोसाइटी के लिए तो ये एक पंजाबी था ना जो बोर्ड में नाम लिखा था।
अच्छा, ये सोसाइटी में सोसाइटी में अपने को रंजीत कुमार कोहली कह के रंजीत सिंह कोहली कह के दर्शाता था, जबकि ये बिल्कुल कट्टर मुस्लिम था।
रंजीत सिंह कोहली सर। जी सर। तो जो पड़ोसी थे सर उनके नज़र में तो ये बंद दरवाजे के पीछे एक हिंदू फैमिली थी ना, मतलब उनको नहीं पता था इनकी आइडेंटिटी। मुझे आज भी याद है सर, जो पड़ोसी उनके साथ चार से पाँच साल से रह रहे थे, जैसा कि पड़ोसी ने स्टेटमेंट दिया, उनको तक नहीं पता था कि ये आदमी एक मुसलमान है। वो जब भी मिलते थे एक पंजाबी फैमिली के जैसे मिलते थे। तो सर ये प्रेशर इन पे आना शुरू हुआ कि भाई आप पग फेरे के लिए भेजो। तो सर इन्होंने कैसे भी करके, उनका तबीयत ठीक नहीं है, मेरी माता का ऑपरेशन हुआ है, माँ अपनी बहू को दूर नहीं करना चाहती है, इग्नोर कर रहे थे सर वो लोग। ऐसे करते करते सर एक दिन, दो दिन, चार दिन निकलता शुरू हुआ। फिर मुश्ताक अहमद के लोग आना, फिर हाजी हुसैन अंसारी भी इसके घर पे आए थे जो मिनिस्टर थे।
मुख्तार अहमद के कौन लोग आते थे?
सर उसके जज जो उसके साथी लोग होते थे, उसके एडवोकेट, डीएसपी होते थे पुलिस के, मतलब मुस्लिम थे सर, जितने इसके साथ आते थे शादी के बाद वो सब मुसलमान थे।
ये सब मुस्लिम थे? अभी एक आपने झारखंड सरकार के मंत्री का नाम लिया, क्या नाम था इनका?
हाजी हुसैन अंसारी सर, वो भी आए थे सर।
ये भी आए,
उन्हीं के लास्ट में जो मेरे पास डॉक्यूमेंट प्रूफ था ना कि इकबाल हाजी हुसैन अंसारी के इफ्तार पार्टी का कार्ड आया था इसके घर पे, जिसमें लिखा था रकीबुल हसन खान। पहली बार सर मुझे डॉक्यूमेंट्री कुछ पता लगा कि लोग उसको प्रॉपर रकीबुल के नाम से ही जानते हैं। और जैसा कि मेरे कोर्ट स्टेटमेंट में भी हाजी हुसैन अंसारी साहब ने कहा है, जो मिनिस्टर थे, कि मैं इस इंसान को रकीबुल हसन के नाम से जानता हूँ। तो सोचिए सर किस तरीके के ये लोग हैं।
यानी कि हाजी इकबाल ने बिल्कुल सही वर्जन दिया, आपके पक्ष में दिया कि ये आदमी जो है मेरी नज़र में रकीबुल हसन है, रंजीत कुमार कोहली नहीं है।
जी जी। हाँ जी। हाँ। हाँ, मैं नहीं, मैं इसको, क्योंकि सर सोचने वाली बात है, जो हाजी हुसैन अंसारी मिनिस्टर आपके घर आए, वो आपके हिंदू रीति रिवाज वाले शादी के दिन नहीं आए थे। मतलब सर वो सोसाइटी को ऐसे रखता था कि उसकी एक पूरी मुस्लिम कम्युनिटी का एक सोसाइटी अलग था सर, जिनको ये नहीं पता था कि ये हिंदू है, और हिंदू सोसाइटी को ये नहीं पता था कि ये एक मुसलमान है।
ये देखिए कि ये षड्यंत्र कितना गहरा था कि बहन तारा सहदेव जब जब तक घर में रही तो पड़ोसियों को भी ये पता था कि ये कोहली हैं और एक हिंदू बेटी से शादी हुई है, जबकि जो उसके उससे मिलने आते थे अन्य लोग मुश्ताक अहमद के साथ, वो सब मुस्लिम थे और कट्टर मुस्लिम लोग थे। ये इतना गहरा षड्यंत्र था कि उसने अपने बाजू में रहने वाले को भी ये पता नहीं लगने दिया कि उसके घर में क्या चल रहा है और एक बेटी के साथ घर के अंदर कितनी दरिंदगी की जा रही है। फिर बहन क्या हुआ?
सर मेरा मकसद ये था कि जो भी हो रहा है मेरे साथ, क्योंकि मेरे सर उसने उसने मुझे इतना टॉर्चर किया था, सबसे बड़ा मुझे था सर कि उसने मुझे धोखा दिया और वो मारते हुए ये कहता था ना कि तुम हिंदू हो और तुमको क्या लगता है तुम शादी करके आई तुम कहाँ लौटोगी, ना तुम्हारा परिवार तुमको एक्सेप्ट करेगा, ना समाज तुमको अपनाएगा, वो थूकेंगे तुम पे। तो सर कहीं ना कहीं मेरे मन में ये था कि ऐसा भी क्या समाज का सोच हो गया कि ये रकीबुल जैसे लोग मुझे टॉर्चर करके मार कर ये कॉन्फिडेंस से हंस कर कह रहे कि भागो। आज भी याद है मुझे सर, वो दरवाजा खोल देता था और कहता था तुम भागो, कहाँ भागना चाहती हो। मेरे जज, जज उसके घर पे सर, वकील उसके घर पे, पुलिस उसके, मंत्री उसका। तो मुझे लगता है सर मैं जाऊंगी कहाँ, एक आम इंसान सबसे पहले सर कहाँ जाएगा, पुलिस के पास। वो पुलिस लोग तो यहाँ सामने ही खड़े थे, क्योंकि सर ऑब्वियस जिस जिस फील्ड में आप हो।
तो आप कब निकली उसके यहाँ से?
सर यही मैं बताना चाहूँगी कि फिर धीरे धीरे समझ आया सर जब मैं वहाँ रही कि ये लोग एक नॉर्मल लोग नहीं है सर। करेंसीज भरकर आते थे बैग में, ग्रीन करेंसी, क्योंकि सर फॉरेन करेंसी, मैं एक शूटर हूँ तो मुझे पता है। तो वो ग्रीन करेंसी सर जैसे ही आ जाता था, नेक्स्ट डे ये आदमी अ, कहीं ट्रैवल करता था, चाहे वो मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, वो मुझे कभी नहीं बताता था, बट वो अपनी माँ को ज़रूर इन्फॉर्म करता था, क्योंकि उनको था कि मैं कहीं ना भाग जाऊँ, कि हाँ मैं माँ यहाँ भी लैंड कर गया, अभी मैं यहाँ पहुँच गया। तो क्योंकि माँ उसकी टेलीकॉम में सर बहुत हाई वॉल्यूम पे सुनती थी एज होने की वजह से, तो मुझे सिर्फ उससे पता लगता था कि अच्छा ये आदमी अभी दिल्ली पहुंचा है, ये यहाँ पहुंचा है। तो सर मेरी किस्मत समझ लीजिए, मेरा बस ऐसा था कि एक सर्वेंट उसके घर में थी जो बच्ची थी, जो चौबीसों घंटा रहती थी, एक सर्वेंट थी जो आती जाती थी, क्योंकि सर मैं भी रांची की लोकल हूँ और वो लड़की जो थी लेडी थी मीन्स, वो भी वहाँ की लोकल थी, हमारे गांव की पहचान की निकली वो। तो उन्हों उनको जब दिखा, स्टार्टिंग में क्या था ना सर, ये मुझे कभी भी टॉर्चर उस टाइम पे नहीं करते थे जब सर्वेंट होती थी, ये मुझे रात में मारते थे, जब वो शाम में चार बजे चली जाए तो मेरा समय शुरू होता था मार खाने का। तो जब कितने दिन सर छिपा पाएंगे ना, वो मेरी हालत बिगड़ती गई, क्योंकि सर वो मुझे खाना देना उन्होंने बंद कर दिया, पानी नहीं देते थे, कुत्ते से उन्होंने मुझे नचवाना शुरू किया। आज भी याद है सर, कुत्ते को छू एक पाल रखा था उसने और ऐसे छोड़ देता था, और वो लिटरली वो कुत्ता मुझे नोचने के लिए भागता था और मैं बचती थी कि मैं कहाँ जाऊँ। तो वो जो काम वाली थी उनको दिख गया कि मेरे सर मेरे चोट के निशान कब तक आप छुपा लोगे।
कि आपके साथ अन्याय हो रहा है।
हाँ, वो क्योंकि सर मुझे स्टार्टिंग में तो रूम में बंद करके रखने लगे ना, तो फिर काम वाली ने पूछा कि भाभी नहीं दिख रही हैं, आप उनको बाहर निकालो, दो दिन से दिखी नहीं है। तो सर मतलब उसने बताया कि अरे नहीं, इसको थोड़ा मेरे पति से झगड़ा हो गया था तो उसने गुस्से में मार दिया उसको, ऐसा है।
ये उसकी सास आपकी जो
फिर हाँ, सास ने कहानी कहा काम वाली को कि कहीं इनको शक ना हो जाए उस पर। तो बोली कोई बात नहीं, आप भाभी को बाहर निकालो, मैं देखती हूँ, मतलब समझ रहे हो कि नई शादी हुई है, ऐसे कैसे कर रहे हैं। तो सर इस डर से उन्होंने मुझे बोला कि तुम अगर इसको बताओगी, सबको सर एक ही धमकी कि जैसे ही तुम मुंह खोलोगी या तो तुम मारी जाओगी या तुम्हारे परिवार वाले मारे जाएंगे।
काम वाली ने सर मेरा साथ दिया, वो इंसानियत आप समझ लो सर, एक हिंदू ने हिंदू का साथ दिया, मैं तो यही कहूँगी एक औरत ने साथ दिया। उन्होंने कहा, जब उनको लगा कि इसकी हालत बहुत ख़राब है, मैंने उनको बताने की कोशिश की, भाभी यहाँ जो लोग दिख रहे वो है नहीं, दीदी कहती थी और वो मुझे भाभी कहती थी। मैंने बोला ये लोग दूसरे लोग हैं, मतलब समझ लो बात करने का वो मौका नहीं देते थे सर। फिर भी अ, कोई भी सर इंसान समझ जाएगा आपकी हालत देखकर।
आप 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 उन बहन जी के द्वारा अपना मैसेज बाहर पहुंचाना चाहते
उन्होंने ही मेरे भाई को नंबर देकर सर मैंने भेजा, जो काम वाली थी उसके माध्यम से कि भाई आप मेरे घर वालों को बताओ कि मेरी हालत ऐसी है और अगर वो मुझे ज़िंदा देखना चाहते हैं, क्योंकि सर एक ही दिन मुझे मिला था जब वो आदमी आया था टिकट जो उसको देने आता था, तो मेरी हालत ऐसी थी सर कि मैं चल नहीं पाती थी बिना सहारे का।
क्या है?
तो काम वाली को इन्होंने कहा था वॉशरूम, आप ड्राइंग रूम के वॉशरूम में इसको ले जाओ। तो उस टाइम से बेल बजाना, तो उसने कहा सर आज रात की आपकी फ़्लाइट कंफर्म है दिल्ली की, क्योंकि सर मैं रांची की खुद हूँ, ट्रैवल करती हूँ, तो मुझे पता था दिल्ली मतलब पौने दो घंटा और फ्लाइट आठ रात मतलब आठ बजे की ही होती थी सर, क्योंकि बहुत ज़्यादा फ्लाइट नहीं चलती थी। तो उस दिन मुझे फील हुआ सर कि बस आज का ही ये एक दिन है जिस दिन मैं निकल पाऊंगी, क्योंकि कभी भी मुझे सर उसका कोई प्रोग्राम पहले पता नहीं चला था। तो मैंने दीदी को बोला बाथरूम में, क्योंकि वो खड़ी रहती थी, तो मैंने बोला दीदी आज ही का समय है, अगर भाई मेरा आ गया, पापा आ गए मेरे पुलिस लेकर, अकेले मत आने बोलना वरना वो उनको भी मार देंगे। पुलिस लेकर अगर वो आठ साढ़े आठ तक आ गए तो मैं जिंदा मिलूंगी, वरना अब मेरे अंदर से शक्ति खत्म हो गई थी।
आप आपने सोचा कि मैं आत्महत्या कर लूं?
जी। सर मैंने कई बार सोचा, लेकिन सर कहते हैं ना जब आप हार मानते हो तो ईश्वर साथ देता है।
आपने उन बहन जी से जो काम करने वाली थी ये कहा कि पापा और भैया से जाके कह दो कि आज पुलिस को लेके आ जाए, वो नहीं आएंगे तो मैं बचूंगी नहीं।
जी। आज बस जी। मैं नहीं बचूंगी, क्योंकि सर वो भी मेरी हालत देख रही थी सर।
मतलब आप इतनी निराश हो गई थी।
सर चालीस दिन अगर कोई आपको ढंग से खाने ना दे, सोने ना दे, तो आप पागल हो जाते हो सर। दो दिन अगर मैं आपको ऐसे रखूं तो मतलब आप समझ सकते हो क्या परिस्थिति होगी मानसिक।
आप अंदाजा लगा सकते हैं कि एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर की खिलाड़ी, वो भी निशानेबाज, जिनका मानसिक लेवल बहुत ऊंचा होता है, उसके साथ किस तरह की दरिंदगी की जा रही थी कि वो बेचारी इतनी डिप्रेशन में आ गई कि वो अपना जीवन समाप्त करने की सोचने लगी। बहन जी फिर क्या हुआ?
सर जब कहते हैं जब आपके अंदर अंधेरा छा जाता है, तो मुझे याद है सर, आज भी मुझे याद है, मैंने सोचा था कि आज मैं अब सुसाइड कर लूंगी, मुझे वो या, रात याद है सर। तो मुश्ताक और रकीबुल ने कहा था कि तुमको क्या लगता है तुम आत्महत्या करके बच जाओगी, जिस दिन तुम आत्महत्या करोगी हम कहेंगे कि तुम किसी गैर मर्द के साथ पाई गई। सर उस दिन मुझे फील हुआ कि गलत इन्होंने किया, ये मुझे मार रहे हैं, जिंदगी इन्होंने मेरी बर्बाद की, मरने के बाद ये मुझे बदनाम करेंगे, तो सर ये तो मेरी लाइफ नहीं हो सकती है ना। उस रात सर मैंने डिसाइड किया कि मैं सुसाइड नहीं करूंगी और मैं चाहे जैसे भी हो यहाँ से जिंदा बचूंगी। और ये लोग जो गुरूर से कह रहे हैं ना सर कि मैं मुंह छुपा कर भागूंगी, भागेंगे तो सर ये तो कहते हैं सर एक हिम्मत मिल जाती है आपको लड़ने की उस परिस्थिति में। बस उनके उस शब्द ने ना सर मुझे झकझोर दिया कि एक लड़की के इज्जत को तुमने खराब किया, मतलब समझ रहे हो सर पूरी मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी।
फिर शाम को पापा जी और भाई आए?
हाँ सर, पुलिस लेकर उनका सर पुलिस का भी प्रोसेस आप समझ सकते हो।
जब ये रकीबुल हसन।
दिल्ली हाँ दिल्ली चला गया था जी सर।
रांची से दिल्ली चला गया। उनकी माताजी घर में अकेली थी।
जी अकेले कभी नहीं होते थे सर उनके बॉडीगार्ड नीचे खड़े होते थे।
बॉडीगार्ड रह जाते थे, वो जो मुश्ताक अहमद के बॉडीगार्ड थे, वो घर पे थे।
जी हाँ हाँ जी सर। जी।
उस समय शाम को पापा और भैया पुलिस लेके आए।
हाँ जी सर महिला पुलिस भी साथ में आई थी।
जी, फिर क्या हुआ?
सर जैसे ही वो पहुँचे इतना आसान भी नहीं था सर क्योंकि जज का फ़ोन तुरंत इसकी माँ ने फ़ोन किया कि लड़की भागने की कोशिश कर रही है पुलिस घर पे आ गई।
मुश्ताक अहमद को।
हाँ तुरंत इसने फ़ोन लगाया बूढ़ी ने बोला कि रुक जाओ पुलिस को ऐसे सर ऑर्डर दे रही थी ना वो मैं अपने बेटे को कॉल कर रही हूँ। उसने कहा कि भाई लड़की भागने की कोशिश कर रही है पुलिस घर पे आया है। तो सर विश्वास करो वो आदमी बोलता है कि माँ आप चिंता ना करें पुलिस अपने आदमी है। मतलब मुझे ऐसा लगा कि अब मैं कहाँ जाऊँ।
ये कौन बोला?
रकीबुल हसन ने कहा सर ये बात।
अच्छा।
और फिर उसने मुश्ताक अहमद को फ़ोन किया तो जस्ट पाँच मिनट के अंदर मुश्ताक अहमद का फ़ोन आया। उसने सर पुलिस के जो थे जो मतलब मुझे पोस्ट याद नहीं है सर जो आए थे मुझे रिकवर करने।
सब इंस्पेक्टर वगैरह आए होंगे?
हाँ हाँ सर शायद वही होंगे।
हाँ हाँ।
तो उनको कहा कि इस लड़की को तुम आज रात भर छोड़ दो क्योंकि इसका पति नहीं है तो बाकी हम देख लेंगे। तो सर जज जब फ़ोन करता है ना तो पुलिस के ऊपर बहुत दबाव था। तो पुलिस ने कहा कि मैम हम आपकी परिस्थिति समझ रहे हैं लेकिन क्योंकि आपके पति यहाँ नहीं है तो हम आपको नहीं ले जा सकते हैं। तो मैंने बोला सर आप मुझे क्या नहीं ले जाओगे? मैं समझ चुकी थी सर ये मुझे ज़िंदा यहाँ से अब जाने नहीं देंगे। मैंने कहा कि ये फोर्थ फ्लोर पे थी मैं सर जो उसके घर में थी। मैंने बोला मैं आपके सामने यहाँ बालकोनी सब कूद जाऊँगी मैं मरूँ या जीऊँ मुझे नहीं पता लेकिन मैं ये मुझे ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे अब। तो सर उसी टाइम एक एसआई मैम पुलिस की जो आ, आ, महिला पुलिस थी हाँ उन्होंने कहा कि अगर इस सर आ, हुआ क्या कि उसकी माँ ने ना मंगलसूत्र मैंने पहन रखा था पुलिस के सामने ज़ोर से खींचा तोड़ दिया कि हाँ कि ये हाँ कि मेरे बेटे ने दिया है।
सब इंस्पेक्टर थी महिला हाँ जी। आपका मंगलसूत्र रकीब की माँ ने खींचा। हाँ।
तो मैम ने कहा कि जब तुम मेरे सामने इस लड़की से इस तरीके से हैवानियत कर रही हो बूढ़ी बुज़ुर्ग होकर मुझे याद भी सर कितने दिन तक आप समझ रहे हो सर ज़बरदस्ती को अंगूठी क्योंकि सर उन्होंने मारा था तो फूल गया था मेरा हाथ तो वो ज़बरदस्ती जानवरों को जैसे कहते हैं ना सर मरे हुए लाश से जब आप खींचते हो वैसे हाल से वो मुझे खींच रही थी।
वो निशान रहा आपके गले पे।
तो मैम ने कहा जब इस लड़की का हालत तुम मेरे सामने ऐसा कर रही हो तो जाते हुए तुम मार भी दोगी तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। तो मैम ने फिर सर स्टेप लिया, उन्होंने कहा सर मैं इस महिला को अपने थाना में रखूँगी, भले वो घर ना जाए लेकिन मैं इसको यहाँ नहीं छोड़ूँगी। सर मैं कहूँगी वो ईश्वर का रूप बनकर आई, उन्होंने मुझे बोला कि ठीक है आप यहाँ से चले।
आप कहना चाहती हैं कि महिला सब इंस्पेक्टर मुश्ताक अहमद के प्रेशर में नहीं आई और उन्होंने कहा कि मैं इस बेटी को यहाँ से ज़रूर ले जाऊँगी, वरना ये रकीबुल की माँ और ये मुश्ताक अहमद इनके साथ कोई भी अनहोनी कर सकते हैं।
जी। नहीं आई सर वो। इवन सर मार डालेंगे उसको। हाँ जी सर, जबकि वो जो ऑफिसर थे उनके सीनियर थे सर महिला पुलिस के, लेकिन उन्होंने कहा कि सर मैं इसको नहीं छोड़ के जाऊँगी एज ए लेडी पुलिस, अगर मैं यहाँ आई हूँ तो मैं इस लड़की को थाने में रखूँगी, आपका भी ऑर्डर फॉलो करूँगी कि मैं इसको घर नहीं जाने दूँगी, लेकिन ये लड़की यहाँ नहीं रहेगी। सर इस परिस्थिति में जो मेरा हालत था, मैम ने कहा ये कहीं जाने के लायक नहीं है। पहले इन्होंने मुझे सदर हॉस्पिटल पुलिस ने ही पहुंचाया, जो रिकवरी के बाद ले जाते हैं सर वहाँ।
अब ये था सर बात कि मेरी जो डॉक्यूमेंट थे जिसकी वजह से मैं टॉर्चर हुई थी कि इन्होंने सबसे पहले मेरे सारे डॉक्यूमेंट्स अपने अंदर लॉक कर लिया था और हमेशा ये था कि तुम कहीं भी भागने की कोशिश करोगे तो इस डॉक्यूमेंट का गलत यूज़ करके हम तुमको किसी भी केस में फंसा देंगे। सर बहुत इजी है उनके लिए आपको आपकी आइडेंटिटी यूज़ करके आपको किसी फॉल्स केस में टेररिस्ट जैसे चीज़ों में फंसा देना, और हम आम आदमी कभी साबित भी नहीं कर पाएगा सर इस चीज़ को। तो मैंने मैम को कहा कि मैम मैं यहाँ टॉर्चर इसलिए हुई हूँ क्योंकि मेरा डॉक्यूमेंट इस आदमी के पास है, इसकी माँ के लॉकर में है, मुझे सिर्फ वो एक फ़ाइल आप दिला दीजिए। क्योंकि सर वो जो कहते हैं ना स्त्री धन जो मैं लेकर आई थी, उन्होंने कहा कि मैम या तो जिंदा आप निकलोगे या आपका सामान यहाँ से हम ले जा पाएंगे। मैंने बोला सर मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस मेरा फाइल दे दो, क्योंकि मैं यहाँ से जाऊँगी तो वो उसका गलत यूज़ करेंगे। तो मैम ने सर वैसे ही किया। फिर भी सर वो लेडी उस पुलिस तक को चाबी देने को तैयार नहीं कि भाई बोले कि नहीं मैं तुम्हें कुछ नहीं दूंगी, तू ता करके वो पुलिस से बात कर रही थी। फिर भी सर कैसे भी करके मैम ने मुझे एक बजे रात में सर वो मुझे वहाँ से ले जाने में पॉसिबल हो पाया पुलिस के लिए। और फिर सदर हॉस्पिटल में एडमिट हुई, वहाँ पे जो होता है सर मेडिकल वो किया गया, फिर मुझे रिम्स रेफर किया गया सर वहाँ से।
फिर फिर मीडिया में आपकी बात कैसे आई?
सर जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैं एक National shooter थी, तो ऑब्वियस 2004 से 14 तक मेडल ले रही थी, तो सर मीडिया के नज़र में मैं हमेशा से थी कि तुम एक अच्छी उभरती शूटर हो। तो हर मीडिया वाले भैया जो स्पोर्ट्स सेक्शन के थे उनको पता था तारा सहदेव एक शूटर है। तो जैसे ही सर मैं रिम्स पहुंची और आ, मीडिया के लोग होते हैं सरकारी हॉस्पिटल में, उनको पता लगा कि एक शूटर के साथ ऐसा धर्म परिवर्तन का केस आया है। मुझे आज भी याद है सर, एक न्यूज़पेपर में सुबह सुबह आर्टिकल आया कि तारा शूटर सहदेव के साथ धर्म परिवर्तन की कोशिश की गई, मारपीट किया गया। वही सर उसी मीडिया के उसे एक न्यूज़ ने सर कहिए मुझे बचा लिया, क्योंकि उसके बाद सारे मीडिया वाले हॉस्पिटल पहुंच गए, क्योंकि अगर सर गुमनामी की मौत वो मुझे वैसे ही मार देता। फिर
आप कहती हैं, कहना चाह रही हैं कि मीडिया में आपका मामला आते ही पूरा हाईलाइट हो गया और ये जो पूरा गैंग था ये चाहकर भी कुछ नहीं कर पाया। फिर तारा सहदेव निडरता के साथ अपनी बात मीडिया में रखती रही और इस सारे प्रकरण की आगे उच्च स्तर पर जांच की उन्होंने मांग की।
जी।
फिर क्या हुआ बहन जी?
सर बस वही था, लेकिन जब मीडिया ने प्रेशर दिया तब तक वो फरार हो चुका था अपनी माँ के साथ। और बाद में सर मीडिया के माध्यम से ही पता लगा कि एक जज ने उसको अपना बॉडीगार्ड अपनी गाड़ी देकर प्रॉपर पटना के रास्ते दिल्ली पहुंचाया है। फिर अरेस्टिंग बहुत प्रेशर के बाद सर वो छः दिनों के बाद अरेस्ट हुआ वो इंसान। पुलिस ने सर एक अलग ही मोड़ ले लिया तब तक प्रेशर में आकर कि मेरे जो मामले को, मेरा जो टॉपिक था सर, मेरा जो केस था वो था एक धर्म परिवर्तन का, ना कि एक घरेलू प्रताड़ना का केस। तो मेरे केस को सर उन्होंने जो मैंने बयान दिया था, पहला बयान जो वो लेते हैं, तो क्योंकि मैं हॉस्पिटल में थी सर और मेरी हालत ऐसी नहीं थी।
उन्होंने इसे घरेलू हिंसा का नाम दे दिया।
जी, उन्होंने कहा कि एक पति ने एक पत्नी को मारा है और हमने इस पत्नी को वहां से रिकवर किया। मैंने बोला सर ये मेरा केस ही नहीं था। जब आप कहते हो ना सर, जब आप मैं ठीक हुई सात से आठ दिन के बाद, जब मैं ठीक हुई, जब मेरे भाई और पापा ने कहा कि तुम्हारा ये एफआईआर का कॉपी हम लेकर आए, यहाँ ये लिखा है। मैंने बोला मैंने तो उनको सारी कहानी बताई थी कि मेरे साथ शुरू से अंत तक किस लिए मुझे टॉर्चर किया गया।
फिर मुझे समझ में आ गया सर कि ये तो वही हो रहा है जो उसने कहा था, पुलिस मेरे हैं, जज मेरे। तो फिर फिर मैंने सर सीएम सर से मिलना, अपने परिवार के साथ मैं मिलने गई। फिर उसके बाद मीडिया के सहयोग से मैं जो हमेशा थैंक यू कहूँगी सर, उनका प्रेशर रहा। फिर हमने हाई कोर्ट में फाइल किया सर कि हम मेरे जांच सीबीआई करे, क्योंकि इसमें इस तरह के का हाई प्रोफाइल लोग शामिल है जिसमें प्रभावित होगा मेरा केस। फिर सर जो प्रोसीड्योर होता है, हाई कोर्ट से ऑर्डर आ गया कि इस केस को सीबीआई टेक ओवर करे। 2017 तक सर मेरे केस को ना एक घरेलू प्रताड़ना का केस बनाए रखा गया सर।
तो 2017 में ये मामला सीबीआई के पास गया।
जी, फिर उसके बाद सही दिशा मिली सर।
आप आप, आपने ये देखा कि इस मामले में झारखंड पुलिस भी मिली हुई है, स्थानीय जो प्रशासन है वो भी मिला हुआ है, तो फिर आप अपने अधिवक्ता के माध्यम से हाईकोर्ट गई और उच्च न्यायालय ने आदेश दिया कि जो तारा सहदेव जी के साथ जो अन्याय हुआ है उसकी पूरी जांच सीबीआई करेगी।
जी। जी।
फिर सीबीआई ने ये केस कब संभाला?
सर 2017 में उन्होंने टेकअप किया और आज आपके सामने है, 9 साल लगा है पूरा मेरा जजमेंट आते हुए और फिर ये जजमेंट आया है।
इस नौ साल की लंबी यात्रा में सीबीआई ने जो जांच की उससे आप पूरी संतुष्ट हैं?
सर मैं तो यही कहूँगी, स्टार्टिंग में ऐसा रहा था कि मुझे सर कहते हैं ना जब विश्वास डगमगा जाता है, कई बार ऐसा डगमगाया कि शायद सीबीआई में भी कुछ ऐसे लोग होंगे, क्योंकि ये इस लेवल के थे, जज थे, सुप्रीम कोर्ट के कुछ जज इनके टच में थे जो इनको गाइड कर रहे थे। तो मुझे लग रहा था सर कहीं ना कहीं ऐसा हो सकता है, बट लेकिन सर निष्पक्ष रूप से सीबीआई ने जांच किया। मुझे हर वो क्लू जो मेरे केस में पुलिस ने कहीं ना कहीं दबाने की कोशिश की वो सामने लेकर आए और मुझे न्याय दिलाया सर सीबीआई ने।
प्रक्रिया के दौरान आपको बीच में धमकियां भी मिली?
कई बार हुआ सर, मैं 2 साल तक जो समय था दो सीबीआई के आने से पहले सर 2016 में मैंने रांची छोड़ दिया क्योंकि मुझे कंटिन्यू धमकियाँ आ रही थी, जबकि मुझे बॉडीगार्ड मिले हुए थे। उनका भी कहना था कि मैम अगर आप सुरक्षित, क्योंकि मेरी गवाही नहीं हुई थी सर, सबको था कि मेरी गवाही जब तक नहीं होती है तो मेरे साथ वो कुछ भी कर सकते हैं। तो सर तब तक मैं फिर मतलब जो भी होता है सर परिवार के माध्यम से मैं अलग-अलग जगह पे रही कि कै-, कैसे भी करके सर मेरा मकसद था कि मैं जिंदा रहूं, मुझे अगर कुछ हो गया तो इनको 2 मिनट नहीं लगेगा सर इस केस को घरेलू प्रताड़ना बना के बंद करने में।
इस सारे मामले में जब ये मामला सीबीआई के पास चला गया तो मुश्ताक अहमद उस समय कहाँ था?
सर अ, मुझे याद है कि हाई कोर्ट में सस्पेंड तो शायद कर देते हैं सर जैसे ही केस हुआ था। फिर मुझे हाई कोर्ट भी गवाही के लिए बुलाया गया था, हाई कोर्ट में भी प्रॉपर एक केस चला है जिसमें इसको डिसमिस किया गया है। तो उस टाइम पे भी सर वो मतलब अप डाउन करते थे, शायद उनका कोई होम टाउन है गांव वहाँ से, क्योंकि उनका वो जज का जो था घर वो हाई कोर्ट ने ले लिया था वापस।
ये मुश्ताक अहमद झारखंड के रहने वाला है?
हाँ जी सर।
झारखंड के रहने वाला है और मूल रूप से रकीबुल हसन भी रांची का रहने वाला है?
जी सर। सर उसका पता ही नहीं लगता सर, कभी कोई बोलता है पटना का है, वैसे आइडेंटिटी उसकी जो थी कि भाई उसके फादर पटना में थे और वो रहता रांची में था, जो उसके आईडी प्रूफ्स हैं सर सब वो रांची के हैं।
अच्छा, तो वो वो एकमात्र है अपने घर में?
सर उसकी बहन है, बहन उसके भतीजे ने भी धमकी देने के लिए कोशिश किया सर, मेरे घर तक आया था, जिसमें मेरे भाई लोग ने मेरा प्रोटेक्शन करके उस पर भी केस चल रहा है सर, जो उसके भतीजे ने मुझे धमकी दिया था।
अच्छा, वो केस एक अलग चल रहा है।
जी सर, उसके भतीजे का भी केस चल रहा है।
बहन जी, आप एक बहुत बड़े षड्यंत्र से बाहर निकली हैं। आपने एक ऐसे इकोसिस्टम के खिलाफ लड़ाई लड़ी है जिसमें बहुत शक्तिशाली लोग थे। उन लोगों ने आपको कदम कदम के धमकियां दी, डराने की कोशिश की, आपके परिवार के लोगों को धमकियां दी और यहाँ तक कि हाई कोर्ट में भी आपको अंडर प्रेशर लेने की कोशिश की और डराने की कोशिश की। क्या सिस्टम आप समझिए उस लो, इन लोगों का कि क्या कैसा इकोसिस्टम था?
सर कहते हैं ना, एक आम इंसान कहते हैं, एक नॉर्मल क्रिमिनल जो होता है वो बस एक अपने अपने दम पर जो क्रिमिनल करता है या एक्टिविटी करता है, बट ये लोग जो है ना सर प्रॉपर षड्यंत्र करते हैं। एक लॉबी जो मुझे कहता था ना कि हमारे लोग हर जगह हैं, तो सर ये सबसे बड़ी बात है कि हम एक आम इंसान से या एक नॉर्मल एक किसी इंसान से लड़ाई नहीं लड़ रहे, उनका एक प्रॉपर एक लॉबी है जो एक चैनल उनका साथ दे रहा है, चाहे वो नीचे स्तर से लेके ऊंचे लेवल तक, जैसा उसने कहा था सुप्रीम कोर्ट तक उसके लोग बैठे हैं सर, तो उस लेवल के इंसान के साथ हम लड़ाई लड़ रहे हैं। जब मेरे साथ टॉर्चर हुआ, जैसा आपने बताया हाई कोर्ट का, तो मैं ये बताना चाहूँगी कि मुश्ताक अहमद का ये केस, क्योंकि वो हाई कोर्ट का विजिलेंस रजिस्ट्रार था, तो एक केस वो भी था कि उसको उस पर प्रोसीडिंग चली थी हाई कोर्ट की। तो जब मैं सामने गई, मैं याद है केस के बाद पहली बार मेरा सामना मुश्ताक अहमद से आमने सामने हो रहा था एज ए विटनेस, तो उसको क्वेश्चन करना था क्योंकि उसने वकील नहीं रखा था, तो जानकर उसने वकील नहीं रखा था कि मैं इससे सवाल करूंगा। तो उन जज सर ने, मुझे आज भी याद है, मुझे कैसे प्रोटेक्ट करने की कोशिश की कि ये मुश्ताक अहमद कहता मेरी आंखों में देखकर बोलो। सर वो जो दबाव बनाते हैं ना सर, वो मानसिक रूप से आपके साथ सर शारीरिक से ज़्यादा वो आपके मानसिक रूप से खेलते हैं कि वो आप आंख देखकर उसका डर जाओगे। फिर जज सर और सीबीआई सर ने स्टैंड लिया कि आप विटनेस को दबाने की कोशिश कर रहे हो, डराने की कोशिश कर रहे हो। फिर सर कहीं ना कहीं फिर सर ने कहा, जज सर ने, कि आप मेरा फेस देखकर बात करो क्योंकि आपको डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सर वो परिस्थिति मुझे आज भी याद है कि उन लोगों ने किस लेवल तक टॉर्चर किया था। आज जैसा आपने बताया सर, मेरे बैकबोन में उसने ऐसी इंजरी दी क्योंकि मैं एक शूटर थी और मेरा था कि मैं वापस शूटिंग करूंगी, तो उसने कहा हम इस लायक नहीं छोड़ेंगे कि तुम अपने पैर पर खड़ी हो पाओ। तो सर आज भी मेरी लाइफ में मेरी शूटिंग इसलिए छूटी क्योंकि मेरे बैक की इंजरी कभी रिकवर नहीं हो पाई। तो सर इस लेवल के लोग थे वो, जैसा मैंने आपको बताया किस कैसे उनके यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स आते थे, कोर्ट के कागज़, कोर्ट की कार्रवाई, जैसा ऐसा लगता था सर कोर्ट उसके घर में है, जज है, वकील बैठा है, पुलिस बैठी है और ये बोल रहे हैं कि हाँ इसको आप ये जजमेंट दो। तो सर ऐसा दिन देखा है मैंने वहाँ।
आप ये कहना चाह रही हैं या आपने आपने अपनी आंखों से ये देखा है कि मुश्ताक अहमद हाई कोर्ट के ऐसे केस लेके आता था रकीबुल के पास जो रकीबुल उसकी दलाली करता था?
सर यहाँ तक भी मैंने जो सुना था सर, क्योंकि मैं उस टाइम पे ड्राइंग रूम में मेरा काम था कि उनको चाय दो, इस टाइप से वो लोगों ने मुझे लगा रखा था कि कोर्ट के खुलने से पहले भाई मुझे ये फाइल वहाँ रखनी है। तो ऑब्वियस है सर कि एक इलीगल काम आप कर रहे होगे ना कि आपको डर है कोर्ट के निकलने से पहले। सर जैसा हम देखते हैं ना लाल कपड़े में लपेटा रहता है डॉक्यूमेंट्स, वो डॉक्यूमेंट ये मतलब कोर्ट बंद होने के बाद ये निकलवाते थे।
कोर्ट खुलने से पहले वो डॉक्यूमेंट जो कहते हैं एविडेंस होता है सर, जैसे मेरे में ही था, कई एविडेंस ऐसे थे सर जो पब्लिकली नहीं होने चाहिए, वैसे इलीगल चीज़ सर ये बहुत आराम से करते थे सर।
बहन जी, आपने एक बहुत लंबी लड़ाई लड़ी और उस लड़ाई को अपने संघर्ष, अपने आत्मविश्वास के बल पर अंजाम तक पहुँचाने का काम किया। लेकिन अभी जो दोषी हैं उनका कहना है कि हम अभी ऊपरी अदालत में जाएँगे, वहाँ हम अपील करेंगे, उसका मुकाबला कैसे करेंगी?
जी। सर मैंने पहले दिन से जैसा आपको बताया ना सर, वो हिम्मत तो ईश्वर देता है आपको लड़ने की, और मैंने पहले दिन से जो लड़ाई शुरू किया उसको अंतिम सांस तक लड़ूँगी, चाहे परिस्थिति कुछ भी हो। क्योंकि उसने कहा था ना सर, तुम यहाँ जीत जाओगी, यहाँ निकल जाओगी, वहाँ मेरे ऊपर सुप्रीम कोर्ट तक, पहले ही उसने मुझे बता रखा है कि उसके लोग हर तरफ फैले हैं, उनका जो चैनल है वो बहुत स्ट्रांग है। मुझे नहीं पता सर क्या चैनल, मैं एक आम इंसान हूँ, लेकिन अगर उन लोग को ये लगता है कि किसी हिंदू परिवार, हिंदू बेटियों को आप ये जो लव जिहाद का षड्यंत्र में रचा के फंसा रहे हो, अगर वो जिंदा बच भी जाती है तो आपके जो ये लीगल जो टीम है आपकी वो उसको उभरने नहीं देगी या उसको केस में, समझ रहे हो सर, जजमेंट नहीं आने देगी आपके खिलाफ। तो सर मेरी लड़ाई यही है और मैं अंतिम सांस तक लड़ूँगी, चाहे फिर कुछ भी हो।
बहन तारा सहदेव जी का कहना है कि मैं इस लड़ाई को सुप्रीम कोर्ट तक ले जाऊँगी और बिल्कुल नहीं रुकूँगी, क्योंकि उनका कहना है कि देश में जो लव जिहाद चलाने वाले लोग हैं, जो षड्यंत्र रचते हैं, उनको उनके किए की सजा जरूर मिलनी चाहिए और हमारी सनातन जो बे, बहन बेटियाँ हैं वो ऐसे जिहादियों से सुरक्षित रहना चाहिए। तारा जी, मैं आपने बहुत लंबी लड़ाई लड़ी, मैं आपको अपनी पूरी टीम की तरफ से बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ, बहुत धन्यवाद आपका, आपने समय दिया।
धन्यवाद।
लेकिन आपकी इस पूरी लड़ाई में आप हमारे देश की सनातन हिंदू बहन बेटियों को क्या संदेश देना चाहती हैं जो वो लव जिहादियों के चक्कर में ना फंसे?
सर जैसा जब मैंने आपको बताया, जब मेरा केस आया था 2014 में, तो पहली बार मैंने मीडिया के माध्यम से सुना था कि आप लव जिहाद के शिकार हुई हैं। मैं अनजान थी सर, क्योंकि मुझे नहीं पता था क्या होता है लव जिहाद। कहीं ना कहीं हम बेटियाँ अपनी लाइफ में, मतलब हमें कहते हैं ना सर, घर में एक न्यूज़ आता है लव जिहाद, तो हम चैनल चेंज कर देते हैं कि ये टॉपिक हटाओ, ये हमारा नहीं है। तो मेरा ये मानना है सर कि मेरा केस लड़ने का यही मकसद था कि ये देश में सामने आए। कई लड़कियां सर पर्दा कर कर सामने आती हैं, नाम छिपा कर आती हैं कि हम सामने नहीं आना चाहते। मैं सामने इसलिए आई थी सर कि बेटियों को पता लगे कि मैं हूँ, आप जहाँ चाहे आप मुझसे मिल सकते हो, आप मेरी व्यथा सुनो, मेरे साथ हुआ है और सारे प्रूफ सर आप सबके माध्यम से आज कोर्ट ने ये जजमेंट देकर देश में ये पहला जजमेंट दिया है लव जिहाद का प्रॉपर, जिसमें मेरे जजमेंट में सर ने ये दिया है कि ये सोसाइटी के खिलाफ खतरा है जो ये षड्यंत्र रचा जा रहा है।
बहन तारा सहदेव जी का ये कहना है कि लव जिहाद में जो बेटियां फंसी हुई हैं वो बिल्कुल भी ना डरें, निडरता से मुकाबला करें। पूरा समाज, पूरा देश, पूरा सनातन हिंदू उनके साथ खड़ा हुआ है। जैसे अपनी पूरी निर्भीकता के साथ लड़ाई बहन तारा सहदेव जी ने लड़ी, वैसी ही हमारी दूसरी बेटी भी लड़े और बिल्कुल भी जिहादी विचारधारा वाले लोगों के चुंगल में ना फंसें। आप हमारे देश की सनातन बेटियों के लिए बहुत बड़ी प्रेरणा का स्रोत हैं।
सर मैं बस इतना ही कहूँगी कि विश्वास कीजिए, अंधविश्वास किसी पे मत कीजिए। जब आप हम बात करते हैं जीवन साथी चुनने की या किसी इंसान से बात करने की, जैसा कि आज सब देख रहे हैं कई लोग लिव इन रिलेशनशिप, नई नई चीज़ें आ रही हैं हमारे देश में सुनने में, तो इन सब चीज़ों में जाने से पहले आप अपना पूरा प्रॉपर बैकग्राउंड देखें, जो सोसाइटी में हो रहा है उसको कभी इग्नोर मत करें। आज सर हमारी सोसाइटी का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, जो बेटियां, मैंने भी कई लड़कियों से बात किया सर, उनको लगता था ये तुम्हारा प्रॉब्लम है। सर ये सिर्फ एक तारा सहदेव का प्रॉब्लम नहीं है या उन लड़कियों का नहीं है जो शिकार हो गई है। आज ये सुनने में था सर, आपको याद होगा पिछले दस साल पहले कहीं सुनाई देता था एक लव जिहाद का केस, आज हर दिन सुनाई दे रहा है कि आज एक बेटी वहां कट गई, आज वो वहां मारी गई, क्योंकि सर उनकी हिम्मत बढ़ रही है क्योंकि हम इग्नोर कर रहे हैं। जब तक हमारे घर तक केस नहीं आता है हमें लगता है ये हमारी प्रॉब्लम नहीं है। तो हर बेटी, हर परिवार को ये समझना होगा कि ये केस सिर्फ एक तारा सहदेव का नहीं है, किसी एक लड़की का नहीं है, ये हमारे सोसाइटी का है, ये लव जिहाद है और इसको हम सच्चाई से माने। किसी भी इंसान से जब आप बात करते हो प्रॉपर, आज जैसा मैंने आपको बताया सर आइडेंटिटी हम करते हैं, समय लीजिए, क्योंकि जैसा उन लोगों ने मेरे साथ किया था सर बहुत कम समय में इमोशनली करके कि मेरी माँ बीमार है, कुछ भी हो, हमें समय चाहिए, समय से उनकी प्रॉपर इंक्वायरी कीजिए और कभी भी सर अंधविश्वास मत कीजिए जो वो बोल रहे हैं। और मैं भगवान ना करे कभी आप इसमें फंस जाते हो तो सर ऐसा कभी नहीं है कि वो जिहादी आपको एक दिन में बोलता है हम आपको काट कर फेंक देंगे। आप उनके लिए एक टारगेट हो। जैसा षड्यंत्र उन्होंने हमें फंसाने के लिए रचा है, हमें भगवान ने सद्बुद्धि दिया है, हमारे माँ बाप ने भी, भी हमें संस्कार दिया है, शिक्षा दी है, आप पूरे सूझबूझ से उस षड्यंत्र से बाहर निकल सकते हो। प्रॉब्लम ये है सर, हम पहले हिम्मत हार जाते हैं कि यहाँ से बाहर जाकर हमारा क्या होगा। आप सबके सामने मैं इसलिए गर्व से ये कहूँगी कि समाज हर पल आपके साथ खड़ा होगा। आज आप सबने मुझे इतना सम्मान दिया है, साथ दिया है, तो ये एग्जाम्पल है सर उन बेटियों के लिए कि हमारे साथ कुछ भी गलत होता है तो हमारा परिवार, हमारा समाज हमेशा खड़ा रहेगा हमारे लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद तारा जी, आपने हमें समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
धन्यवाद सर, thank you.